हे दिया पोकेमों ट्रेनर्स दिस और अगले चाराज हम लोग दुबरस आ चुक है पोकेमों युनाइट्स की और नहीं अपडेट वीडियो में तो भाई लोग पैचनोट आ चुक है और इस बार के पैचनोट में काफी सारे पोकेमोंस को नर्फ मिला गया है और उसी के साथ क्रीडेंट हमारा डिफेंडर को बॉफ मिला है इस बार और उसी के साथ जो मेक डैमेज एट वन्स था वो भी काफी सारे पोकेमोंस में डाला गया और हटा दिया गया है और अगर मैं नर्फ की बात करूँ तो इस बार नर्फ हमारे गलेसियोन को मिला है अंब्रियोन को मिल को बॉफ मिला इस बार प्लास हमारे इंटैलिओन को नॉफ कर दिया गया इस बार और बफ की बात करने था और इसी के साथ सब्सेर को बॉफ मिला है और इसी के साथ कुछ हिदन चेंजिस है ऐजिए जो कि गैयरेडो और शीजार के बुस्ट्टिर अटेक से रिलेटिड है तो आज की वीडियो में लोग इनी सब अफडेट के बारे हमें बात करने वाले हैं तो वीडियो काफी मज़दार रहने वाली एंड तक बने रहीगा चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं पिने किसी वकई दीगे तो सबसे पहले हमारे चार्लिजाड के बेसिक अटेक को बफ किया गया है जो सका बेसिक एटेक 27.5% अटेक था अव उसको 30.8% अटेक करदिया गया है तो चार्ड लिजाट को यह basic साई वफ मिला है और बहुत अच्छा है कि उसका basic attack ही सबसे ज्यादा important होता है अगर उसकी unite move use करने के बाद use करें तो उसका basic attack बहुत ज्यादा important हो जाता है और उसके अलवा मार्चॉंप, लुकारी और हूपा किया जो make damage at once था उसको हटा दिया गया है अब make damage at once जिसको नहीं पता है तो वह भी मैं बता देता हूँ यह कुछ-कुछ पोकेमोंस हैं जिनका basic attack है उसका damage जब वो लोग देते हैं तो continuous 2-4 second तक पढ़ता देता है जबकि उन लोगोंने damage तो सिर्फ एक बार दिया है तो उस type के जो जो पोकेमोंस हैं उन सबका damage इस make damage at once में कम किया गया था तो उस चीज़ को अभी के लिए माचॉंप, लुकारी और हूपा से हटा दिया गया है Azumeral के साथ थोड़ा से विकार होगे क्योंकि उसका जो play rough की ability है उसका make damage at once को enable कर दिया गया यह निए अब उसका play rough से सिर्फ एक बार damage पड़ेगा multiple damage नहीं पड़ेंगे तो Azumeral के साथ थोड़ा सा विकार हुआ है पर ठीक है क्योंकि Azumeral वैसे भी बहुत स्टॉंग है तो एक ability से कुछ नहीं होता और इसके बाद ingredient के bullet seed को buff कर दिया गया है जैसा मैंने आपको बदाया था कि ingredient को इस बार buff दिया गया है तो उसके bullet seed है उस move को buff दिया गया है तो उ यूज करते तो हैं और damage increase रहेगा मतलब ingredient इस वर बहुत अच्छा Pokemon हो सकता है और मैंने अभी हाल फिलाल में एक video बनाई थी जिसमें मैंने top 10 Pokemon बताया थे 10,000 coins के अंदर तो मुझे लगता है उसमें मैंने ingredient नहीं बताया है मुझे ingredient को भी बताना चाहीए था क्योंकि उसको इ कर दिया गया है उसका जो increase attack speed था उसको 75% से 60% कर दिया गया है वहीं अगर उसके upgrade की बात करें तो upgrade में damage based on HP per spare को 1% से 0.5% कर दिया गया है यहीं सिधा सिधा उसका damage को decrease कर दिया गया है तो जितने भी attack को 100% से 150% attack कर दिया गया है और साइथर के basic attack को buff कर दिया गया है साइथर के basic attack जो उसका movement speed को दो सेकंड के लिए 35% बढ़ाती थी अब तीन सेकंड के लिए 40% बढ़ा रहा है तो यह चीज़ बाफ है कि नर्फ है मुझे यह समझना रहा है क्योंकि दो सेकंड के 35% अगर हो रहा है तो तो तीन सेकंड के 40% तो I think कम होगा जिते में math के student मुझे calculate करके comment बताओ क्योंकि य का double hit जो है उसको बफ कर दिया गया है उसके पूरे-पूरे स्टैट्स को increase कर दिया गया है और उसके अलावा सेकंड में 12% से 5 सेकंड में 20% तक increase कर दिया गया है तो वैसे ही बहुत तगरा चल रहा है और अभी के टाइम में जो साइड में साइड में थोड़ा सा तो benefit रह र वाला मूव है उसको नर्फ किया गया है उसका हील पर टिक को decrease कर दिया गया है और इसकी जो gravity वाले मूव है उसको भी नर्फ किया गया है उसका cool down 8 से 9 से कर दिया गया है तो नेक्स राता है अपना में गया है मैक सर्च डिस्टेंस को सेवन मीटर से 6 वीटर कर दिया गया है पूरी तर से मैं बौलू तो अम्रियों को बहुत तगड़ा नर्फ किया गया है उसका mean लोक वाला जो मूव है उसको सची साथ जो से पूरा का फूरा नर्फ मार दिया गया है कुछ भी उसमें नी उसका क्रीज इन अटेक एंड स्पेसल एटेक जो है उसको 4% से 3% कर दिया गया और इसी के साथ जो उसका फाइनल शॉट होगा उसका डिक्रीज इन अटेक एंड स्पेसल एटेक को 20% से 15% कर दिया गया और इसी के साथ मिमिक्यू का बेसिक अटेक में भी मेंक डैमिज अट व डिक्रीज कर दिया गया एक में दोडिये में और फार रेंज में तीनों के लिए और इसके बाद आता है अपना गयरड्यडा तो गैरडोस के बाउन्स मूव का अफेक्ट रिंज को तू मीटर से तो पॉइंट फाइव मिटर कर दिया गया तो ति ऑच्छी है फिर आता है अप जंडर मूव है उसका कूल डाउन को 8 सेकंड सर्फ 10 सेकंड कर दिये गया है और उसके अलावा जो इसमें टील डैमेज था जो एनमीज को 30% स्लोडाउन करता था अब उसे 10% करेगा और अपग्रेड में भी यही सेम चीज है वो 50% स्लोडाउन एफेक्ट सर्फ 20% स्लोडाउन चलने वाला है फिर आता है अपना ट्रैवरेंट का विल ओ वाइस वाला जो मूव है उसमें न्यू इफेक्ट एड़ हुआ है जिसमें एनमीज का अटेक को 5% डिक्रीज कर देता है अब वो 5% से 10% डिक्रीज होने वाला है और उसके स्पैसेल अटेक सेम ही रहेगा 5% तो ट अच्छे पोकेमोंस को नर्फ मिला है और बहुत वैसे जिनको लोग कम यूज करते थे उनको बफ भी मिला है तो यह चीज बहुत अच्छा रहने वाला है तो अगर आप लोग को यह वीडियो पसंद रहे तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजेगा चैनल में पहले बार प्रेट के साथ तब तक के लिए बाब बाए